Hello everyone, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोग 2024 के अंदर DRDO defence research and development organisation को ज्वाइन करके एक अच्छी सी पोस्ट पर सेंट्रल लेवल की गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे डीआरडीओ की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ये बिना किसी एग्ज़ाम वाली वैकेंसी है, यानी कि आपको किसी भी तरह का एग्ज़ाम इसके लिए नहीं देना होगा। आपको सीधे यहाँ पर इंटरव्यू वाली जगह पे जाना होगा इंटरव्यू के लिए, जिसकी डेट पहले से ही डिसाइड कर दी गई है। आपकी इंटरव्यू 4 से लेकर 7 मार्च तक चलने वाले हैं। आपको बताएंगे कौन-कौन सी डेट के अंदर आपके इंटरव्यू होंगे। यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हैं। कंप्लीट नोटिफिकेशन ओपन करेंगे, ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करेंगे और आपको बताएंगे कि आप लोग कैसे ऑफलाइन आवेदन इन वैकेंसीज के लिए करेंगे, कैसे फॉर्म फिलअप करेंगे, कौन सी गलती नहीं करेंगे जिस वजह से आपका फॉर्म कैंसिल हो जाए। आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली नई वीडियो की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। दोस्तों, आपको बता दें जेआरएफ के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन है, जहां पे आपको मंथली सैलरी सैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ का प्रोवाइड कराई जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे ten twelfth graduate pass out है तो आवेदन कर पाएंगे। बिना किसी एग्जाम के सीधी भर्ती है, केवल और केवल इंटरव्यू के प्रोसेस से आपको गुजरना होगा। नॉर्मली आपकी एज 18 से लेकर 28 साल के बीच में है और छूट के साथ में 33 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। बाकी इंटरव्यू कैसे होगा, क्या पूछा जाएगा, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी नोटिफिकेशन के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का और बाकी सारी डिटेल में जानकारी देखने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया गया तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद पहला काम करिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिएगा और हो सके तो व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर से ज्वाइन करिएगा। देखिए यहाँ पे आपका डीआरडीओ यानी defence research and development organisation की तरफ से आपकी रिक्रूटमेंट्स हैं। यहाँ पे देखिए DRDO recruitment है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए गूगल पे जाके टाइप करेंगे W W W dot Nokari Khabar dot com, आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। अभी यहाँ पे सबसे पहले जो जानकारी दी गई है इंपॉर्टेंट डेट्स को लेकर है। यहाँ पे आपके इंटरव्यू 4 से लेकर 7 मार्च या यूँ कहें कि 4 और 7 मार्च को होने वाले हैं। इसके लिए अभी समय है, आप लोग इसको ध्यान से देखें नोटिफिकेशन को। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो बिल्कुल फ्री, आप सभी इन भर्तियों के लिए निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद आपकी उम्र है, उम्र आपकी कम से कम 18 और अधिक से अधिक 28 साल की होनी चाहिए, जहां पे एस सी एस टी के लिए 5 और ओबीसी के लिए 3 सालों की छूट मिलेगी। तो 18 से तैंतीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। वैकेंसियों की बात करते हैं, वेरियस नंबर ऑफ पोस्ट हैं जहां पे आपको जे आर एफ यानी जूनियर रिसर्च फेलो के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद बात करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में। Ten twelfth graduate pass candidate इन पदों पर आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिलती है, सेंट्रल लेवल की जॉब है। इसके लिए कोई भी कैंडिडेट जो एलिजिबल है कहीं से भी आवेदन कर सकता है और मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको आज की नई सरकारी नौकरियों की जानकारी दी गई है। अपने क्वालिफिकेशन के बेसिस पे आप लोग क्लिक here पे क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं सैलरी के बारे में। सैलरी आपको सैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ का यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही, जो कि नोटिफिकेशन में साफ साफ मेंशन किया गया है। इसके बाद है आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। सिलेक्शन के अंदर केवल इंटरव्यू है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं है। आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे। कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं उसकी जानकारी यहाँ पर दी गई है। इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन है जहाँ पे आपको सभी ज़रूरी लिंक भी दिए गए हैं। इसके बाद आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना होगा। इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक here की बटन मिलती है, आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करके अपने नोटिफिकेशन को किसी भी पीडीएफ रीडर में आप सभी ओपन कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं कि हमारा नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। Government of India, Ministry of Defence, Defence Research and Development Organisation यानी कि डीआरडीओ। वॉक इन इंटरव्यू यानी कि आपका इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होगा, पहले ही बता दिया गया है। जेआरएफ की पोस्टें हैं और इसके लिए जो आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा मंथली का वो सैंतीस हज़ार रुपये दिया जाएगा। अभी यहाँ से नीचे आते हैं तो देख सकते हैं, इस लाइन पे फोकस करिएगा। यहाँ पे आपको बताया गया है कि सीरियल नंबर है, उसके बाद आपका सब्जेक्ट और डिसिप्लिन है, उसके बाद यहाँ पे आपका नंबर ऑफ जेआरएफ और इसके बाद date of written test and interview यानी कि जो आपका इंटरव्यू वगैरह होना उसकी डेट्स यहाँ पे बताई गई हैं। इसके बाद यहाँ से नीचे आ जाते हैं तो देख सकते हैं जितना भी आपका सब्जेक्ट्स हैं उसके अंदर जो जेआरएफ की वैकेंसीज़ हैं और यहाँ पे चार और सात मार्च को आपका इंटरव्यू होना है। इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको बताया गया है कि आपकी जो अपर एज है यानी कि अधिकतम उम्र है वो अट्ठाईस साल तक की होनी चाहिए। पाँच साल का एस सी एस टी के लिए छूट मिलेगा तो और तीन साल का ओबीसी के लिए तो तैंतीस साल तक मैक्सिमम एज वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। प्लेस ऑफ इंटरव्यू या टेस्ट आपका यहाँ पर दिया गया है, इसको आप लोग देख सकते हैं पिन कोड के साथ में। जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो यहाँ पे फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड आपका होना चाहिए, Aadhaar card, driving licence, passport, PAN card, voter ID, time of interview. सुबह के समय दस बजे आपका इंटरव्यू होना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको हिंदी में भी नोटिफिकेशन मिल जाता है, इसको भी आप लोग देख सकते हैं अगर आपको इंग्लिश समझने में दिक्कत आती है। देन आपको मिलता है ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पे देख सकते हैं जूनियर रिसर्च फेलोशिप की पोस्ट, और यहाँ पे आपको affix recent passport size photograph यानी कि आपको अपनी पासपोर्ट साइज़ की फोटोग्राफ अटैच करनी होगी। इसके बाद यहाँ पे आपको जानकारी फिलअप करना है जिसके अंदर आपका फुल नेम होगा, फादर्स नेम होगा, इसके अंदर आपका जेंडर होगा मेल फीमेल या थर्ड जेंडर, कैटेगरी होगी general OBC SC ST, date of birth होगा और नेशनलिटी के अंदर इंडियन होगा। करेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि अभी का एड्रेस, पिन कोड और स्टेट के साथ में, साथ में परमानेंट एड्रेस, पिन कोड और स्टेट के साथ में। कॉन्टैक्ट डिटेल आपको देनी है, फ़ोन नंबर दो दे देने हैं ताकि एक ऑप्शनल भी रहा है। उसके बाद ईमेल आईडी भी आपको दे देनी है। बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे आपको कौन सा सब्जेक्ट एग्ज़ाम आपने पास किया, कौन से सब्जेक्ट में, बोर्ड यूनिवर्सिटी, कौन से साल महीने में, डिवीज़न क्या रहा, ग्रेड क्या रहा, परसेंटेज क्या बना, एक्सपीरियंस है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ और अदर क्वालिफिकेशन डिटेल, डिक्लेरेशन के अंदर प्लेस और डेट और सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट के साथ आपको इसको कहीं भी भेजना नहीं है, आपको इसको अपने पास रखना है। इंटरव्यू के टाइम पे इसका उपयोग होगा, यानी इंटरव्यू से पहले ये सारी जानकारी देखी जाएगी कौन सा कैंडिडेट है और कहाँ से आया है, क्या पढ़ाई की है, कंप्लीट जानकारी आपकी उसी में रहने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको आपके काम की लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।